नमस्कार भारत के पहले मुबाल न्यूस चानल मेट्रो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामेका इस खास न्यूस बुलेटिन में खबरों का सलसला शुरू करने से पहले एक नज़र आज की हेडलाइन्स पर कॉल ब्लॉक आवंटिन घोटाने में पूर्व कोयला सचीफ एच सी गुपता और पांच अन्य के खिलाफ आरुपते हैं धोकाधड़ी और आपराधिक शडियंतर का मामला शामिल बीजेपी विधायक संगीत सोम का विवादत वयान यूपी में बीजेपी को हराना पाकिस्तान बनाने जैसा यूपी चनाव को बताया हिंदुस्तान पाकिस्तान के जंग ज़र्वान नरसिंख के पिता ने पी-एम से की मामले में हस शेप की गुजारिश भारतिया पार्टी महसंग ने मामले की CBI जाँच की मांग की एंडिया के घटक दल RLSP में उठा पटक पार्टी से सांसत अरुन कुमार और विधायक ललन पासवान निलंबित पहले बिहार RLSP अध्यक्षपत से हटाया गया था सांसत अरुन कुमार को और भारतिया बैटमिंटन की नई संसनी पीविस सिंधू को सारा देश दे रहा है शुपकामनाई लोगों को उमीद सिंधू रियो ओलम्पिक से लाएंगी गोल्ड आज फानल मुकाबले में भिढ़ेंगी स्पेन की केरोलीना मारीन से रियो ओलम्पिक में पीविस सिंधू ने भारत के लिए गोल्ड की आस जगा दी है आज हर भारतिय की यही तमन्ना और चाहत है कि सिंधू जीते और भारत की जोली में सोना आए मुकाबला फानल का है ऐसे में टककर रोमान चक होने से कोई इनका नहीं कर सकता जोकि भारत की शेरनी सिंधू का मुकाबला दुनिया की नमबर वन खिलारी से है इसलिए ये कार्टे का मुकाबला है इस वक्त सिंधू का जो फार्म और जजबा है वो बता रहा है कि जीत उनके बाए हाथ का खेल है आपको बता दे कि सिंधू का मुकाबला दुनिया की नमबर वन खिलाडी के रोलीना मारीन से है सिंधू के फाइनल तक का सफर बहुत ही शांदार रहा है ओलंपे के फाइनल में पहुंचने तक वो एक भी मैच नहीं हारी है कॉटर फाइनल मुकाबले में सिंधू ने विश्व रैंकिंग में नमबर दो की चेनी खिलाडी वा नियाहान को करारी शिकस दी और सेमी फाइनल में जगा बनाए समी फाइल में सिंदो ने शांदार खेल दिखाते हुए जापान की निजोमी ओकुहारा को हरा कर फाइनल में अपनी जगा पक्की कर ली दिली की एक विशेश अदालत ने कोईला ब्लॉक आवंटन घोटाले के एक मामने में पूर्व कोईला सचीफ एच सी गुपता दो लोक सेवको नीजी कमपनी विकास मिटल्स अंड पावर लिमिटेट और उसके दो अधिकारियों के खिलाफ शुकरवार को विभिन आरोपते क जिसमें धोका धड़ी एवंग आप राधिक शडियन तरुम्स शामिल है विशेश नयाधिश भरत पारासर ने मामले में सभी आरोपियों के खिलाफ मुकदमा शुरू किया जिसमें इसे पहले अदालत ने CBI की क्लोजर रिपोर्ट खारिच कर दी थी अदालत ने जाच नेताओं को लेकर है सितंबर 2012 में CBI ने मामले में एक प्रात्मी की दर्च की थी पाकिस्तान को लेकर नेताओं में जुमलों का माहौल है मेरट की एक रैली में बीजेपी विधायक संगीत सोम ने कहा कि यूपी का अगला चुनाव हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच ज बतता है कि यूपी विधान सबाचनावों में अगर बीजेपी जीती तो हिंदुस्तान जीतेगा लेकिन अगर गैर बीजेपी पार्टी जीती तो ये जीत पाकिस्तान की होगी संगीत सोम मेरट की सरधाना सीट में सरधाना सीट से मले हैं मुझफर नगर दंगों में भी उ किमरान याकुब जीद गए तो भी यहां पाकिस्तान बन जाएगा एंडिये का घटक दल राश्ट्रिय लोक समता पार्टी ने अपने एक सांसद अरुन कुमार और विधायक ललन पासवान कुशुक्रवार को पार्टी से निलंबित कर दिया है मालूम हो कि हाल ही में पार्ट कि 17 अगस्त को पठना में आयोजित एकारिक्रम में पार्टी के पूर्व बिहार प्रदेश अध्यक्ष और जहानाबाद सांसद अरुन कुमार गुठ ने उपेंद्र कुश्वाह को राश्ट्रिय अध्यक्ष के पत से हटा दिया था और उनकी जगा सांसद अरुन कुमार क पार्टी का नया राश्ट्रिय अध्यक्ष गोशित कर दिया था पहलवान नरसिंग यादव के माता पिता जो इस खबर से बहुत दुखी है कि उनके बेटे पर चार साल का बैन लगा दिया गया है और अव्या उलंपिक का हिस्सा नहीं बन पाएगा पिता ने कहा हमारे बे पर से ये प्रतिबंद हटवाए ताकि उसे खेलने का मौका मिले वही भारतिय उलंपिक संग ने पहलवान नरसिंग पर लगे च्वा साल के प्रतिबंद को दुरभागे पून बताते हुए कहा है कि ये खिलाडी का विक्तिगत नहीं बलकि पूरे देश का नुकसान है भार होने के साथ चास साल का प्रतिबंद छेलना पड़ा डबलू यू एफ आई अध्यक्ष ब्रिज भूशन शरन सिंग ने कहा कि खेल पंचाट की समीटी ये जानने पर अड़ी थी कि यदि कोई साजिश हुई है तो गुन्रेगार को अभी तक सजा क्यों नहीं मिली सिंग ने और नेता नवजोत सिंग सिद्धू के सियासी डगर को लेकर अटकलो का वाजार गर्म है बीज़ेपी से नाराज चल रहे सिद्धू के पंजाब चनाब से पहले आम आधी पार्टी में श्रामिल होने को लेकर लगाए ज़ा रहे कयासों की दिल्ली के मुखे मंत्री अर्व ज़के जरिवाल ने लिखा वे एक अच्छे इनसान है और एक माहान क्रिकेटर वे पार्टी में शामिल हो या ना हो उनके लिए मेरा समान हमेशा बना रहेगा राजस्तान ने पाकिस्तान के जासूसी और आतंकी नेटवर्क का बड़ा खुलासा हुआ है जैसलमेर में पाक 32 किलो आर्डी एक्स भारत में बंब लास्ट के लिए पहुचा चुका है आई बी रॉ और राजुस्तान के इंटलिजन्स एजनसी ने इस नेटवर्क का भांडा फोर्ड किया है गिरुफतार पाकिस्तानी एजन्ट के पास से एक डाइरी भी बरामद हुई है जिसमें सारे डीटेल लिखे हैं इसमें लिखा हुआ है कि कब कब पाकिस्तानी खूफे एजन्सी इसके खाते में पैसे डालती थी इसके काम के बदले ISI 10 से लेकर 60-70,000 तक देती थी नंदलाल का पूरा परिवार पाकिस्तान में है लेकिन पैसों के लालच में यह पाकिस्तान के लिए सुसी करने के लिए तैयार हो गया बिहार के गोपाल गंज में शराब पीने के बाद तीन और लोगों की मौत हो गई इस तरह मरने वालों की कुल संख्या सत्रा हो गई है इनमें पी-एम-सी-एच में इलाज के लिए पहुंचे दो लोग शामिल है इधर इस मामले में जुला प्रशासन ने मान लिया है कि सत्रा लोगों की मौत शराब या शराब जैसे जहरीले पे पीने से हुई है साथ ही नगर थाने में इंस्पेक्टर बीपी आलोग समेट 25 पुलिस कर्मियों को गुरुवार को सिस्पेंट कर दिया गया है पुलिस की छापे मारी के बाद गिरफ जुर्माना या उसे भी बड़ी सजा पर विचार कर रहा है अमारिका के 32 संसदों के एक सम्हों ने अमारिका के राष्ट्रपती वराक उबामा से दलाई लामा के तिबत लोटने के अधिकार का सारवजनिक रूप से समर्थन करने और चीन के जेल में सरढहे सभी राजनेति संसदों ने उबामा को एक पत्र में लिखा है हम यह कहने के लिए पत्र लिख रहे हैं कि पद पर रहते हुए आप अपने शेश कार्यवधी के दौरान तिबत के लोगों का समर्थन करने के प्रयास तेज करें 17 अगस्त को लिखे तीन फिष्टो वाले पत्र में कहा गया है कि तिबती लोग अमेरिका को अपने दोस्त की तरह देखते हैं ये उनकी दोस्ती को नए सार्थक समवाद को बढ़ावा देने के लिए रचनात्मक रनीतियों और उनके अनोखे संस्कृती धर्म और भाशाय पहचान को बचाए रख कर सम्मान देने का समय हैं खबरों के सफर मिफल हाल इतना ही देश और दुनिया की पलपल की खबरों के लिए जुड़े रही मैट्रो टीवी के साथ